मप्र में सात प्रतिशत महंगाई भत्ता वृद्धि पर वित्त मंत्री उप मुख्यमंत्री जगदीश देवड़ा ने दिया आश्वासन। मप्र में सात प्रतिशत डा वृद्धि पर बड़ी खबर, वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने दिया यह आश्वासन। मांग शीघ्र पूरी की जाएगी, दिवाली से पहले मिल सकता है डीए। दिवाली से पहले कर्मचारियों को अक्टूबर की एडवांस सैलरी के साथ बकाया महंगाई भत्ता भी मिल सकता है। बुधवार को उपमुख्यमंत्री जगदीश देवड़ा से भारतीय मजदूर संघ बीएमएस के प्रदेश पदाधिकारियों ने सौजन्य भेंट कर कर्मचारी हितों की मांगों पर चर्चा की। उप मुख्यमंत्री ने बीएमएस के पदाधिकारियों को आश्वासन दिया है कि गुरुवार को मुख्यमंत्री और वित्त उप मुख्यमंत्री बीएमएस के पदाधिकारियों को आश्वासन दिया है कि गुरुवार को मुख्यमंत्री और वित्त विभाग के अधिकारियों से चर्चा करके कर्मचारियों की जायज मांग को अतिशीघ्र पूर्ण करने का प्रयास करूंगा। कर्मचारी संगठनों ने की दीपावली से पहले डीए बढ़ाने की मांग। भारत सरकार द्वारा केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता डीए 50 से बढ़ाकर तिरपन प्रतिशत करने से प्रदेश सरकार पर भी भत्ता में वृद्धि को लेकर दबाव बनने लगा है। बुधवार को कर्मचारी संगठनों के प्रतिनिधियों ने उप मुख्यमंत्री वित्त जगदीश देवड़ा से भेंट कर सात प्रतिशत महंगाई भत्ता दीपावली के पहले बढ़ाने की मांग की। इस पर उन्होंने विश्वास दिलाया कि प्रदेश की आर्थिक स्थिति को देखते हुए निर्णय लिया जाएगा। भारतीय मजदूर संघ और राज्य कर्मचारी संघ के प्रतिनिधिमंडल ने उप मुख्यमंत्री को बताया कि प्रदेश के कर्मचारियों को अभी छियालीस प्रतिशत की दर से महंगाई भत्ता मिल रहा है, जबकि अखिल भारतीय सेवा के अधिकारियों को जनवरी 2024 से 50 प्रतिशत की दर से महंगाई भत्ता मिल रहा है। लिपिक कर्मचारियों को मिले सात प्रतिशत डीए मप्र कर्मचारी कांग्रेस के संरक्षक वीरेंद्र खोंगल और प्रांताध्यक्ष सुरेंद्र निगम ने मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा को ज्ञापन भेजकर लिपिक वर्ग के कर्मचारियों की वेतन विसंगतियां दूर करने के साथ केंद्र के सामान बकाया सात प्रतिशत महंगाई भत्ता देने की मांग की है। साथ ज्ञापन में राज्य सरकार से सातवें वेतन आयोग की अनुशंसाएं भी शीघ्र लागू करने को कहा है। अगर गुरुवार तक मांगों का निराकरण नहीं हुआ तो शुक्रवार को मप्र अधिकारी कर्मचारी मोर्चे के प्रांतव्यापी धरना प्रदर्शन में मप्र कर्मचारी कांग्रेस के अध्यक्ष एवं पदाधिकारी सम्मिलित होंगे। इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे ऑल पर सेट कर दे। धन्यवाद।